हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Muhammad Babar और आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल Muhammad Babar. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरे तमाम वीडियोस लेक्चर्स अच्छे लग रहे होंगे और समझ भी आ रही होगी। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन के थ्रू पूछ सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel and hit the like button if you like my videos. चलें आज का लेक्चर शुरू करते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने अपना लॉगिन पेज क्रिएट कर लिया था। अब हम लास्ट में लास्टली काम क्या करते हैं कि इसके अंदर जो है लॉग आउट के पेज को भी क्रिएट करने के बाद उसके अंदर लॉग आउट फंक्शनैलिटी ऐड करवा लेते हैं। तो यहीं पर मुझे एडमिन के अंदर ही एक पेज क्रिएट करना होगा जिसका नाम मैं रखता हूँ log out dot P H P, ठीक है। और log out dot P H P के अंदर यहाँ पर मुझे php के टैग्स ओपन करने होंगे और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ सेशन को पहले स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। और यहाँ पर आकर सेशन को डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद हेडर लोकेशन की मदद से लोकेशन लिख देंगे हम login dot P H P. Save करके यहाँ पर आकर चेक कर लेते हैं अपने ब्राउज़र के अंदर, इसको रिफ़्रेश करते हैं। अच्छा, अभी मैंने लॉग आउट के पेज तो बना ली लेकिन लिंक नहीं लगाया, तो इंक्लूड में जाकर जो हमारा हेडर था, ये हेडर, इसके ऊपर जो लॉग आउट का था जो लिंक, इसके ऊपर मैं लिख देता हूँ log out dot P H P. Save करके यहाँ पर आके इसको रिफ़्रेश कर लेते हैं एक दफ़ा। तो जैसे मैं लॉग आउट को क्लिक करूँगा तो ये मुझे लोकेशन पे ले गया। लेकिन एक मसला भी ये है कि अगर मैं एडमिन के अंदर index dot P H P लिखता हूँ तो मैं दोबारा से उस पेज पे चला जा रहा हूँ, हालांकि लॉग आउट मैं कर चुका हूँ। उसकी वजह ये है कि यहाँ पर अगर आपको मैं दिखाऊँ, इंडेक्स में चले जाते हैं, बल्कि इंक्लूड में टॉप पर चले जाते हैं हम, क्योंकि टॉप हर पेज में अवेलेबल है और मुझे हर पेज को रीडायरेक्ट करवाना है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ if is set ना हो तो क्या चीज़ सेट ना हो, dollar underscore session is set ना हो, कौन सा, ईमेल वाला, तो क्या कर दो header location, sorry single inverted या डबल इन्वर्टेड में लोकेशन हेड, सॉरी यहाँ पे हम लोकेशन के अंदर login dot P H P save करके यहाँ पे अगर रिफ्रेश करते हैं, अब देखें रिफ्रेश करूँगा तो मुझे लॉगिन यहाँ पर रीडायरेक्ट कर देगा। अब मैं दोबारा से अपना एडमिन एट लिखने के बाद लॉगिन करता हूँ तो अगेन से एरर आ रहा है, मेरे ख्याल से स्टोर नहीं हो रही वैल्यू या तो सही तरीके से।
कुछ एरर है, डॉलर अंडर, अच्छा सॉरी, यहाँ पे मैंने सेशन को एक्टिवेट नहीं करवाया, तो बस सेशन को स्टार्ट करवा लेते हैं, सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट, बस ठीक हो गया काम। अब दोबारा से इसको रिफ्रेश करते हैं और इसको आप लॉगिन करते हैं अगेन से, तो ये देखें ये हमारा यहाँ पर रीडायरेक्ट हो गया। अब मैं अगर इसको लॉग आउट करने के बाद यहाँ पर index dot P H P लिख कर जाता हूँ, index dot P H P, तो मुझे ये नहीं जाने देगा, ना ही categories dot P H P, ना ही किसी और पेज में जाने देगा। तो हमारा लॉग आउट का पेज भी सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है और लॉगिन भी हमने इजीली क्रिएट कर लिया है। अब लास्ट लेक्चर के अंदर जो है हमने पहले अपने लेक्चर्स में कैटेगरी का पेज क्रिएट कर लिया था, लेकिन कैटेगरी के अंदर मैंने एक और चीज़ ऐड करवाई थी कि कोई डेल को डिलीट करे तो वो हो जाए। लेकिन मैं यहाँ पर इसको ये भी अब बताऊंगा, if is set हो डेल और is set हो डॉलर अंडरस्कोर सेशन ईमेल तो ही ये डिलीट करे। ऐसा ना हो ना कि अभी वो कोई लॉगिन ना करे और यहाँ पर आकर आ, लिखे categories dot P H P, अगर किसी को कैटेगरी की आईडी पता है तो यहाँ पर लिखे क्वेश्चन मार्क और डिलीट is equal to फलां नंबर फलां आईडी, तो वो क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगी। लेकिन अब अगर मैं इसको करूँगा ना, यहाँ पर अगर मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ, जैसे एडमिन रिफ्रेश करता हूँ, लॉगिन वाले पेज पे हूँ ना, अब मैं इसको पहले लॉगिन क्रिएट कर लेता हूँ और साइन इन करता हूँ। अब यहाँ पे कैटेगरीज में जाके आपको पहले एक आईडी दिखा देता हूँ, ये आईडी है जैसे डेल आईडी ये वाली, ठीक है। इसका मैं आ, लिखा हुआ categories dot P H P question mark del is equal to eight, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ से लॉग आउट कर लेता हूँ। अगर मैं ये लिंक जो यहाँ पर पेस्ट करके एंटर करूँगा तो इससे क्या होगा कि मेरी जो वो क्यूरी होगी वो रन नहीं करेगी। यहाँ मैं कैटेगरीज दिखा देता हूँ तो ये देखिए डिलीट नहीं हुई। लेकिन अगर मैं यहाँ से ये चीज़ डिलीट कर देता हूँ, ख़त्म कर देता हूँ, अब सेव करता हूँ इसको, आ, यहाँ पर ठीक है, सेव करता हूँ और अब इसको लॉग आउट करता हूँ और लॉग आउट करने के बाद वो लिंक यहाँ पर पेस्ट करता हूँ मैं, अब एंटर करता हूँ तो बेसिकली उसने लॉगिन तो मुझे नहीं किया, लॉगिन नहीं किया, लेकिन वहां से जाके क्यूरी उसने डिलीट कर दी होगी। ये देखें क्यूरी डिलीट हो चुकी है मेरी। सो इसलिए मैंने यहाँ पर ये चीज़ लिखी थी एंड is set हो डॉलर अंडरस्कोर सेशन और सेशन में ईमेल, ठीक है। अब उस वक्त तक ये क्यूरी रन नहीं करेगी जब तक कोई लॉगिन नहीं करेगा पेज के अंदर, ठीक हो गया। तो ये भी काम हमारा सक्सेसफुली रन कर चुका है।
अच्छा, अब एक और चीज़ रह गई हमारी, वो क्या है कि अब देखें मैं एडमिन में इंक्लूड में जाकर process dot P H P में क्लिक करता हूँ तो मैं यहाँ पर तो आ गया हूँ। एक और चीज़, अगर मैं लॉग आउट करता हूँ तब जाने की कोशिश करते हैं, इंक्लूड में मौजूद process dot P H P, तब भी मैं चला गया हूँ। मुझे ये पेज नहीं शो करवाना, तो अब मुझे process dot P H P में भी जाकर यही जो top dot P H P के अंदर मैंने काम किया था वही मुझे process dot P H P में भी जाके करना पड़ेगा। तो टॉप जो थी वो ये थी फाइल, ये वाला जो काम था सिर्फ इतना सा काम मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और process dot P H P में भी जाकर ये लिख लेता हूँ कोड, ये ले सेव, और अब यहाँ पे भी जाके रिफ्रेश करते हैं। अब देखें ये login dot P H P, हाँ इधर से क्या होगा, यहाँ पे एक एरर है कि यहाँ से ये login dot P H P उसको फाइल नहीं मिलेगी। इसके लिए मुझे क्या करना होगा, डबल कोट स्लैश देना होगा। सेव करके अब इसको करते हैं login dot P H P नहीं, आ, यहाँ पे पहले I N C में process dot P H P को क्लिक करते हैं तो वो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली मुझे यहाँ पे ले आएगा। अगर मैं इसको लॉगिन करता हूँ अगेन से और यहाँ पर जाता हूँ process dot P H P में, अब तो मुझे ले जाएगा I N C में मौजूद process dot P H P में, अब तो वो ले गया। लेकिन अगर मैं इसको लॉग आउट करता हूँ और यहाँ पर अगेन से अब I N C में मौजूद process dot P H P उधर जाता हूँ तो तब भी मैं नहीं जा पाऊँगा। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम मज़ीद ट्यूटोरियल के साथ मैं मुलाकात करता हूँ आपके साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।